अबिनंदनिये है क्योंकि चोदरी साहब तरफदेश के मुख्यमंत्री के रूप में भी उन्होंने अतुल्नी सेवा तरफदेश को दी उनके नित्रत्तों में तरफदेश ने एक दिसाब राप्ते की थी चोदरी साहब का कहना था कि देश के विकास का रास्ता गाँ और खेट खिल्यानों से उकरके जाता है चौदरी साब कि इस उक्ति को प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रितों में आज सार्थक किया है और ये आज एक नहीं उचाईयों पे पहुंच रहा है जब चौदरी साब को देश के किसानों और देश के अतुल्ने विकास के लिए उनकी सेवा के लिए आज भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है मैं इस फैसले का स्वागत करता हूँ और चौदरी साब के परती उनकी स्मिर्तियों को नमन करते वे बिनम्र सर्धान जली भी देता हूँ पूर प्रधान मंतरी सी पीबी नर्ट सिंग महराओ जी को भारत रत्ने की उपाधी से सम्मानित होना यह भारत की उस परंपरा का सम्मान है जिन्होंने विप्रीद प्रस्तितियों में देश को एक नई दिसादी थी जब इदेश आर्थिक सुधारों की दिसामे एक कदम बढ़ारा था उस समय इस देश को पीबी नर्ट सिंग महराओ जैसा नित्रत्तों मिला था उनके विद्वान नित्रत्तों में इस देश ने जो प्रगती आरंब की थी सच मुझ भारत अतना उनकी प्रती एक सच्ची सर्धान जली है भारत के किर्शी वे ज्ञानी के रूप में हरित क्रांथी के पणिता में स्वामी नाथन जी को भारत तत्य देना अन्यदाता किसानों की जीवन में प्रिवर्तन के लिए उनके द्वारा किये गए प्रियासों का सम्मान है में स्वामी नाथन जी को भारत तत्य मिलना यह करों किसानों का हर गरीब बंचित जो आज तमाम योजनाओं से लावानित हो करके भरपेट भोजन प्राप्त कर रहा है अपनी मेहनत से आज अपने खेतों में अधिक खाद्यान उत्पन कर रहा है में स्वामी नाथन जी का उसमें बहुत बड़ा रोल है भारत अतना का सम्मान उनके द्वारा किर्सी छितर में किये गए सुधार और किये गए बैज्यानिक उपायों का पेणाम है यह सम्मान उनकी सेवाओं के लिए उन्हें सम्मानित कर रहा है मैं इसके लिए परी हिर्दे से आभार वेक्त करता हूँ और उन्हें बिनम्बर सर्धांजल रपित करता हूँ चौधरी चरण सिंग जी पीबी नुसिमा राओ जी और मैस स्वामी नाथन जी को भारत अतन का सम्मान एक अविनन्दनी है और स्वागत यूग के फैसला है तो बड़ी खबर आपको बता दें सीम योगी ने भी बधाई दी है भारत रप्त दिये जाने पर चौधी चरण सिंग को